Hello everyone and I welcome you all to GuruMantra classes. Uh, this is part second of your chapter number 13 जिसमें हम federal system देख रहे हैं। इस लेक्चर में हमको देखना है कि फेडरल फीचर्स क्या-क्या होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में जो गिवन है, ठीक है। तो किन, uh, किन फीचर्स की वजह से हम कह सकते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमको फेडरल टाइप ऑफ पॉलिटी दी है, ठीक है। तो सबसे पहला जो फीचर है वो है डुअल पॉलिटी। देखिए जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा वो एस्टैब्लिश करता है एक डुअल पॉलिटी जिसमें यूनियन सेंटर पे होगा और states at the periphery, periphery यानी कि बाउंड्री पे, ठीक है। हर दोनों, दोनों के पास ही सोवरेन पावर्स होंगी जिनको वो एक्सरसाइज करेंगे अपने अपने फील्ड में रिस्पेक्टिवली बाय द कॉन्स्टिट्यूशन. तो कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या बोला है कि डुअल पॉलिटी होगी भाई, सेंटर का अलग होगा, स्टेट का अलग होगा, दोनों सोवरेन है in the given fields given by the constitution, ठीक है। यूनियन गवर्नमेंट जो है वो मैटर्स जैसे कि नेशनल इंपॉर्टेंस, बड़ी बड़ी चीज़ों के बारे में, defence, foreign affairs, currency, communication और इस तरह की चीज़ों के साथ डील करेगा। जो स्टेट गवर्नमेंट है उसी तरह किस चीज़ों पे डील, डील, डील करेगा, रीजनल और लोकल इंपॉर्टेंस जैसी चीज़ों पे, जैसे कि पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करना, खेती बाड़ी की चीज़ें, हेल्थ की चीज़ें, local government and so on, ठीक है। दूसरा फीचर क्या है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। तो फेडरल फीचर का दूसरा फीचर जो है वो है रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। The constitution is not only a written document but also the lengthiest constitution in the of the world. तो आपको पता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ना ही सिर्फ रिटन है बल्कि लेंथिएस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। तो ओरिजिनली इसमें प्रियम्बल हुआ करता था, 395 आर्टिकल्स हुआ करते थे जिसको हमने 22 पार्ट में डिवाइड किया हुआ था और 8 शेड्यूल्स थे। आज के डेट में 2019 तक की बात बता रहे हैं जिसमें प्रियम्बल है, 470 आर्टिकल्स हैं और इनको 25 पार्ट में डिवाइड किया हुआ है और 12 शेड्यूल है। मैं सारे आपको याद करा दूंगी जितने भी शेड्यूल्स एंड पार्ट्स हैं, ठीक है। ये जो है ये पूरा रिटन कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन, पावर्स और फंक्शंस के बारे में स्पेसिफाई करता है both for the centre and state government, ठीक है। और ये, ये भी प्रिस्क्राइब करता है कि किस लिमिट में इनको ऑपरेट करना है। ऐसा नहीं है कि अनलिमिटेड पावर दे रखी है, क्योंकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है तो अनलिमिटेड पावर नहीं है सेंटर एंड स्टेट के पास, उनको भी लिमिटेड पावर्स में ही ऑपरेट करना पड़ता है। तो इसकी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग्स और डिसएग्रीमेंट्स जैसी चीजें सेंटर और स्टेट में नहीं होती हैं, ठीक है। ऑल्दो ग्राउंड लेवल पे चीजें अलग है बट कॉन्स्टिट्यूशन ने तो एटलीस्ट ये मेक श्योर किया था कि इनको पढ़ के एटलीस्ट आपको मिसअंडरस्टैंडिंग और डिसएग्रीमेंट नहीं होगा, किसका क्या पावर है वो पता रहेगा।
तीसरा फीचर जो है वो है डिवीजन ऑफ पावर। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन ने पावर को सेंटर और स्टेट्स में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। तीन लिस्ट मैंने आपको पहले भी बताया था, एक होता है यूनियन लिस्ट, एक होता है स्टेट लिस्ट और तीसरा होता है कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। और ये कहाँ दिया हुआ है? हमारे सेवेंथ शेड्यूल में, ठीक है। बारह शेड्यूल है ना, तो first schedule, second schedule and so on करते करते जब आप सेवेंथ शेड्यूल पे आइएगा तो उसमें तीनों लिस्ट के बारे में दिया गया है, union list, state list and concurrent list. अच्छा फ्रेंड्स, अगर मुझे जैसे जैसे टाइम मिलता जाएगा ना तो मैं कुछ ना निमोनिक्स भी बना बना के आपको दूंगी ताकि आपको याद होता चला जाए सारे शेड्यूल्स एंड पार्ट्स जैसे भी होते हैं, ठीक है। तो उसके बारे में आप चिंता मत कीजिएगा, वो मैं आपको टाइम रहते जब भी मुझे फ्री टाइम मिलेगा ना तो मैं कुछ निमोनिक्स वगैरह बना के जैसे हमने याद किया है वैसे ही आपको भी करवा दूंगी। तो ये है। तो इन इस सेवन शेड्यूल में जो सेवन शेड्यूल में मैंने बताया कि तीन लिस्ट है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट के अंदर 98 सब्जेक्ट्स हैं, पहले 97 थे लेकिन अब 98 सब्जेक्ट्स हैं जिसमें सेंटर डील करेगा, ठीक है। स्टेट लिस्ट में 59 सब्जेक्ट्स थे, 59 सब्जेक्ट्स हैं जिसको ओरिजिनली 66 थे, कम करके 59 सब्जेक्ट्स कर दिया गया है। यहाँ पे कम थे ज्यादा कर दिया गया है, उल्टा है ना, तो यहाँ पे ज्यादा थे कम कर दिया गया है, यहाँ पे कम थे ज्यादा कर दिया गया है सेंटर पे। और कॉन्करेंट लिस्ट में 52 सब्जेक्ट्स को डाला गया है, ओरिजिनली 47 थे। ये वाला पोर्शन आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। तो पहले सेंटर में कितने थे? 97 थे, उनको बढ़ा के कितना कर दिया गया? 98 कर दिया गया, ठीक है। स्टेट वाले में कितने सब्जेक्ट्स थे? ओरिजिनली 66 थे, इनको घटा करके 59 कर दिया गया, पांच सब्जेक्ट्स यहां से ले लिए। और कॉन्करेंट में ओरिजिनली 47 थे, अब बढ़ा के 52 कर दिए हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। जो सेंटर और स्टेट है, कॉन्करेंट लिस्ट में दोनों ही लॉज बना सकते हैं। कॉन्करेंट लिस्ट में ये 47 सब्जेक्ट्स जो है ना, सॉरी 52 सब्जेक्ट्स जो हैं, इसमें सेंटर और स्टेट दोनों ही कानून बना सकते हैं। लेकिन अगर किसी तरह का मतभेद होता है या कॉन्फ्लिक्ट होता है तो सेंटर ने जो कानून बनाया है ना वो प्रिवेल करेगा, उसको रखा जाएगा, ठीक है। बाकी और भी सब्जेक्ट्स ऐड हुए हैं जैसे कि रेसिडुअरी सब्जेक्ट, ठीक है। इन तीन के अलावा भी एक है जिसको हम कहते हैं रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स। इस रेजी इन ये रेसिडुअरी सब्जेक्ट जो है ना, पहले कॉन्स्टिट्यूशन में इन तीन लिस्ट के अलावा और कुछ नहीं दिया गया था, ठीक है। तो ये रेसिडुअरी सब्जेक्ट किसको मिलता है? It is given to the centre. तो सेंटर के हाथ में है कि ये रेसिडुअरी सब्जेक्ट में कुछ भी डाल सकता है, जैसे कि इंटरनेट। अब जिस समय कॉन्स्टिट्यूशन बना था उस वक्त तो इंटरनेट था नहीं, तो ये इंटरनेट कहाँ जा करके डलाया? ये रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स में जाके डलाया, ठीक है। तो इस टाइप के सब्जेक्ट्स जो उस वक्त नहीं थे अब हैं, तो ये ऐसे हो जाते हैं, ठीक है।
Fourth feature is supremacy of the constitution. आपको पता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है, highest law of the land कहते हैं हम इसको। जो लॉज सेंटर और स्टेट ने इनैक्ट किए हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस के हिसाब से कंफर्म होना पड़ता है, ठीक है। अदरवाइज अगर कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से लॉज नहीं बनाए जाएंगे बाय द सेंटर और बाय द स्टेट, तो सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा उसको, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट अपने जुडिशियल रिव्यू के पावर से उसको नल एंड वॉइड कर देगा, ठीक है, नल एंड वॉइड कर देगा और वो एक्ट लागू नहीं हो पाएगा अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है। तो जो ऑर्गन्स हैं legislative, executive and judicial, at both the levels must operate within the jurisdiction prescribed by the constitution. तो तीनों ही जो ऑर्गन्स हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशन के जुरिस्डिक्शन के हिसाब से परफॉर्म करना होगा, तीनों ही मनमानी नहीं कर सकते हैं। Fifth feature is rigid constitution. Now rigid constitution का मतलब है कि बहुत इजीली हम इसमें चेंजेस नहीं कर सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन ने जब डिवीजन ऑफ पावर को एस्टैब्लिश किया था और सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को मेंटेन करने की बात की थी, ठीक है, तो क्यों की थी, कैसे की थी? सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन तो तभी मेंटेन हो सकता ना जब इसको अमेंड करने का जो प्रोसेस है वो थोड़ा रिजिड होगा, इजली होगा तो कोई भी ऐरा गैरा आएगा और उसको चेंज करके चला जाएगा। तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन रिजिड है एक एक्सटेंट पे कि इसके जो प्रोविजंस हैं अगर फेडरल स्ट्रक्चर के साथ कंसर्न्ड हैं, ठीक है, और मतलब जॉइंट एक्शन से सेंटर और स्टेट जॉइंटली मिलकर के अगर कुछ प्रोविजंस को अमेंड करना चाहता है तो उनको एक स्पेशल मेजॉरिटी के साथ उसको प्रूव करना होगा पार्लियामेंट में और स्टेट लेजिस्लेचर के हाफ लोगों के साथ रैटिफाई भी कराना होगा। तो इस तरीके की चीज़ों को करने के लिए भाई अब प्रोसेस तो लंबा है, टेढ़ा भी है, तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन को रिजिड कहते हैं क्योंकि चेंजेस करना बहुत ईजी नहीं है। Sixth feature is your independent judiciary. Independent judiciary constitution ने एस्टैब्लिश किया है independent judiciary headed by the Supreme Court for two purposes. तो सबसे ऊपर में कौन है? Supreme court. दो पर्पसेस है क्या? एक तो कॉन्स्टिट्यूशन के सुप्रीमेसी को बचाना, ठीक है, और दूसरा by exercising the power of judicial review. तो कॉन्स्टिट्यूशन के सुप्रीमेसी को कैसे बचाएगा भाई? जुडिशियल रिव्यू। कोई भी ऐसा ऐरा गैरा कानून बना देगा अगर सेंटर या स्टेट, तो जो सुप्रीम कोर्ट है उसको तुरंत जुडिशियल रिव्यू करके नल एंड वॉइड कर देगा। तो इस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन ही सुप्रीम बना रहेगा। और दूसरा, अगर सेंटर और स्टेट के बीच में किसी तरह का डिस्प्यूट पैदा होता है तो उस केस में क्या करेगा सुप्रीम कोर्ट? इन दोनों के डिस्प्यूट को सेटल करेगा। सेंटर और स्टेट के बीच में किसी भी तरीका का डिस्प्यूट हुआ तो उसको सुप्रीम कोर्ट सेटल करेगा, ठीक है। तो ये दो चीजों की वजह से सुप्रीम कोर्ट को भाई पावर दी गई है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट सबसे टॉप पे है। इंडिपेंडेंट जुडिशरी रहेगा तभी तो ऐसा काम कर पाएगा ना सुप्रीम कोर्ट। तो ये बात है। कॉन्स्टिट्यूशन बहुत सारे मेजर्स लेके चलता है, जैसे कि जजेस की जो सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर है उसको कोई हाथ नहीं लगा सकता है, मतलब जितने टाइम के लिए जजेस को अपॉइंट किया गया है उसको कोई हटा नहीं सकता है। फिक्स्ड सर्विस कंडीशन है, सैलरी वगैरह फिक्स्ड है, कोई ज़्यादा इसमें टच नहीं कर सकता अनलेस एंड अनटिल कोई फाइनेंशियल इमरजेंसी जैसी सिचुएशन हो, वो सब केस अलग है, बट ऐसे कोई कुछ नहीं कर सकता जजेस का, ठीक है। तो जुडिशरी इन बातों के लिए इंडिपेंडेंट है, तो अपना डिसीजन जो है बिना किसी पक्षपात के दे सकती है, ठीक है। अगर किसी तरीके का रोल रहेगा पार्लियामेंट का या किसी भी ऑर्गन का, तो फिर जुडिशरी इंडिपेंडेंट नहीं रह के काम कर पाएगी, तो जुडिशरी को इंडिपेंडेंस देना बहुत ज़रूरी था। सेवेंथ फीचर क्या है कि जो बाई कैमरलिज्म, बाई कैमरलिज्म का मतलब क्या है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा है कि जो लेजिस्लेचर होगा वो अपर हाउस, सॉरी जो पार्लियामेंट होगा वो अपर हाउस और लोअर हाउस से कंसिस्ट करेगा। अपर हाउस मतलब कि आपका राज्यसभा और लोअर हाउस मतलब कि लोकसभा। राज्यसभा जो है वो रिप्रेजेंट करता है स्टेट्स को, states of the Indian federation, और लोकसभा रिप्रेजेंट करता है people of India as a whole, ठीक है। तो स्टेट्स को रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? राज्यसभा, और Lok Sabha people of India as a whole को रिप्रेजेंट कर रहा है। राज्यसभा इवन दो थोड़ा कम पावरफुल है कंपेयर टू लोकसभा, लेकिन फेडरल इक्विलिब्रियम को मेंटेन करने के लिए हमको राज्यसभा चाहिए, ठीक है, ताकि स्टेट्स के इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट किया जा सके अगर सेंटर किसी तरीके का अनड्यू इंटरफेरेंस स्टेट्स के साथ करता है तो राज्यसभा उस केस में भाई किसी तरीके से आवाज उठा सकता है। तो ये फीचर्स थे आपके फेडरल फीचर्स, ठीक है, फेडरल फीचर्स। अब हम बात करेंगे यूनिटरी फीचर्स की। तो फेडरल फीचर्स तो हमने देख ली। अब देखिए यूनिटरी फीचर्स में क्या है, स्ट्रॉन्ग सेंटर होना चाहिए। अगर यूनिटरी फीचर है तो सेंटर को स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा, ठीक है। जो डिवीजन ऑफ पावर है वो किसको फेवर करेगा, वो सेंटर को फेवर करेगा। और यूनियन लिस्ट में स्टेट लिस्ट से ज्यादा सब्जेक्ट्स होने चाहिए। सेकेंडली, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं वो यूनियन लिस्ट में होने चाहिए। तीसरी बात, सेंटर के पास ओवरराइडिंग अथॉरिटी होनी चाहिए कंकरेंट लिस्ट में कि अगर स्टेट ने कोई लॉ बनाया है तो सेंटर अगर खारिज करना चाहे तो उसको ओवरराइड करके अपना नया कानून बना दे, ठीक है। तो कंकरेंट लिस्ट में ओवरराइडिंग अथॉरिटी चाहिए। और फाइनली जो रेसिडुअरी पावर्स है उसको भी सेंटर के पास ही होना चाहिए, ठीक है। तो यूएस में ये सब किसके पास है, स्टेट्स के पास है, ठीक है। Thus the constitution has made the centre very strong. बात समझ में आ गई? तो यूनिटरी फीचर्स के ये सारे फीचर्स हो गए। स्टेट्स नॉट इनडिस्ट्रक्टिबल, तो बाकी फेडरेशंस के हिसाब से इंडिया के जो स्टेट्स हैं उनका कोई राइट नहीं है कि वो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को फॉलो करे, यानी कि वो उनका कोई राइट नहीं है कि वो सिसीड कर जाए।
पार्लियामेंट अपने यूनिलैटरल एक्शन के साथ अब उसके स्टेट के एरिया को चेंज कर सकता है, बाउंड्रीज को चेंज कर सकता है, या अगर स्टेट का नाम चेंज करना चाहे तो नाम चेंज कर सकता है, और उसके लिए पार्लियामेंट को सिर्फ सिंपल मेजॉरिटी की जरूरत होती है, ठीक है, स्पेशल मेजॉरिटी की कोई जरूरत नहीं होती है। तो इंडियन फेडरेशन को हम क्या कह सकते हैं, an indestructible union, union indestructible है ऑफ डिस्ट्रक्टेबल स्टेट्स, यानी स्टेट्स को हम डिस्ट्रक्ट कर सकते हैं, ठीक है, स्टेट्स को तोड़ ताड़ के जैसे मर्जी जो करना है कर सकते हैं। लेकिन अमेरिकन फेडरेशन उसी तरफ क्या है, as indestructible union of indestructible states, यानी वहां पे स्टेट्स को भी डिस्ट्रक्ट नहीं किया जा सकता कंपैरेटिवली इन लाइक इंडिया, ठीक है। हमारे यहाँ स्टेट्स को तोड़ मोड़ उड़ के जैसे मर्जी जो करना है कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा फीचर क्या है, सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन। एक फेडरेशन में जो स्टेट्स है उनके पास ये राइट होता है कि वो अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन सेपरेट कर सकते हैं सेंटर के साथ, लेकिन इंडिया में ऐसा कोई पावर स्टेट्स के पास नहीं है, आपको पता होगा। Constitution of India embodies not only the constitution of the centre but also those of the state. तो हमारे यहाँ स्टेट और सेंटर दोनों का ही सेम कॉन्स्टिट्यूशन है। दोनों स्टेट और सेंटर को अब उस सिंगल फ्रेम में ऑपरेट करना होगा, यानी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत ही ऑपरेट करना होगा। सिर्फ एक्सेप्शन इस रिगार्ड में ये है कि जो जम्मू एंड कश्मीर था उसका अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन हुआ करता था, जो कि अब वो भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर को अब क्या किया गया है कमेंट सेक्शन में बताइए, आपको पता ही होगा, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन अब खुद का नहीं है। फोर्थ फीचर क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो कॉन्स्टिट्यूशन की जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का प्रोसेस है वो लेस रिजिड है than what is found in other federations. The bulk of the constitution can be amended by the unilateral action of the parliament, either by simple majority or by special majority. Further, the power to initiate an amendment to the constitution lies only with the center. In US, the states can also propose an amendment to the constitution. तो यहाँ पे क्या है कि constitution में अगर कोई amendment करना है तो ये power सिर्फ और सिर्फ सेंटर के पास है कि वो initiate कर सके, लेकिन US में ये power जो है states के हाथों में भी है, ठीक है। फिफ्थ फीचर क्या है, no equality of state representation. देखिए जो स्टेट्स है उनको रिप्रेजेंटेशन दिया गया है राज्यसभा में उनके पॉपुलेशन के बेसिस पे, तो मेंबरशिप एक से लेकर के इकतीस तक वैरी करती रहती है। यूएस में ऐसा नहीं है, यूएस में principle of equality of representation दिया गया है स्टेट्स को in the upper house and is fully recognised, ठीक है। तो अमेरिकन सेनेट में सौ मेंबर्स हैं, दो हर स्टेट से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। इस प्रिंसिपल को कैसे रिगार्ड किया है, as a safeguard for smaller state. तो अगर छोटे स्टेट्स भी हैं तो ऐसा नहीं है कि पॉपुलेशन के बेसिस पे उनको रिप्रेजेंटेशन मिलेगा जैसे हमारे यहाँ होता है, बल्कि दो, चाहे छोटे हों बड़े हों, हर हर स्टेट से पचास स्टेट से दो दो लोग तो आएंगे ही, यानी हर स्टेट को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा।
सिक्स फीचर क्या है? इमरजेंसी प्रोविजन। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उन्होंने उसने तीन टाइप की इमरजेंसीज बताई है, national emergency, state emergency and financial emergency. वही मैं जब बता रही थी आपको कि जजेस की सैलरी वगैरह चेंज नहीं कर सकते, वो तभी पॉसिबल है जब तक फाइनेंशियल इमरजेंसी ना लगा हुआ हो। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने तीन टाइप की इमरजेंसी बताई हुई है। जब भी इमरजेंसी होती है तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है फुल पावरफुल हो जाता है, ठीक है, फुल पावरफुल हो जाता है, और जो स्टेट्स है वो कंप्लीटली सेंटर के कंट्रोल में चली जाती है। तो एक तरह से फेडरल स्ट्रक्चर जो है वो यूनिटरी स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है बिना किसी फॉर्मल अमेंडमेंट के कॉन्स्टिट्यूशन में। तो इस तरह का ट्रांसफॉर्मेशन किसी और फेडरेशन में नहीं देखा जाता हमारे कंट्री के अलावा, ठीक है। सेवेंथ फीचर क्या है? Single citizenship. अब आपको पता है हमारा तो डुअल पॉलिटी है, ठीक है, in spite of dual polity India का constitution, the constitution of India like that of Canada adopted the system of single citizenship. Dual polity होने के बावजूद, मतलब सेंटर और स्टेट होने के बावजूद हमारा जो सिंगल सिटीजनशिप है वो वो क्या है? सिंगल है। स्टेट्स को अलग से कोई सिटीजनशिप नहीं, आप ऐसा नहीं है कि आप झारखंड के सिटीजन हो तो झारखंड का अलग सिटीजनशिप चाहिए, इंडिया का अलग सिटीजनशिप चाहिए, ऐसा अमेरिका में होता होगा, पचास स्टेट्स हैं तो। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, हमारा सिर्फ एक ही सिटीजनशिप है, इंडियन सिटीजनशिप, ठीक है, और कोई सेपरेट स्टेट सिटीजनशिप नहीं है। जितना भी सिटीजन्स है, जितने भी सिटीजन्स है, irrespective of the state in which they are born या फिर रहते हो, या वो सब कोई सेम राइट्स ही इंजॉय करते हैं पूरी कंट्री के अंदर। लेकिन यूएस, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया में डुअल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है, एक नेशनल नेशनल सिटीजनशिप और दूसरा स्टेट सिटीजनशिप। आई होप I आपको समझ में आ गया है। Next is eighth feature is integrated judiciary. Integrated, not independent, integrated judiciary. Indian constitution ने भी इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम को एस्टैब्लिश किया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट टॉप पे होगा, स्टेट हाई कोर्ट्स उसके नीचे होंगे, ठीक है। This single system of court enforces both the central law as well as the state law. तो सेंट्रल लॉ को भी एनफोर्स करने का काम इन्हीं का है और स्टेट लॉज को भी एनफोर्स करने का काम इन्हीं का है। लेकिन यूएस में ऐसा नहीं होता है, डबल सिस्टम ऑफ कोर्ट्स होता है, whereby the federal laws, जो फेडरल लॉज है वो एनफोर्स किए जाते हैं फेडरल जुडिशरी के द्वारा, और जो स्टेट लॉज है वो स्टेट जुडिशरी एनफोर्स करता है। तो ये डिफरेंस है। Ninth is all India services. All India services में यूएस में क्या होता है, जो फेडरल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट है उसकी अपनी अपनी पब्लिक सर्विसेज होती है। इंडिया में भी स्टेट और स्टेट के सेंटर और स्टेट के अपने अपने सेपरेट पब्लिक सर्विसेज हैं। जैसे आप बिहार का बीपीएससी है, है ना, सेंटर के लेवल पे यूपीएससी है, और किसी स्टेट का एग्जाम ले लो जैसे यूपीपीपी यूपीपीएससी यूपीपीएससी या ठीक है, और एमपीपीएससी, ये सब स्टेट्स के लेवल पे पब्लिक सर्विसेज के एग्जाम्स हैं। लेकिन ऑल इंडिया सर्विसेज जैसे कि आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, ये कॉमन है सेंटर और स्टेट्स दोनों के लिए। ये जो मेंबर्स होते हैं ना, इनके सर्विसेज जो से जो रिक्रूट हुए हैं और ट्रेन हुए हैं, ये सब सेंटर करता है। रिक्रूटमेंट और ट्रेनिंग का काम सेंटर करता है और सेंटर का ही अल्टीमेट कंट्रोल भी होता है इनके ऊपर, ठीक है। लेकिन ये जा करके सर्विसेज कहाँ देते हैं? अपने स्टेट में। सेंटर चाहे तो इनको बुला सकता है, लेकिन सर्विसेज ये जाके स्टेट में देते हैं, ठीक है। तो ये एक प्रिंसिपल ऑफ फेडरलिज्म है, तो प्रिंसिपल ऑफ फेडरलिज्म को वॉयलेट करता है। तो ये चीज़ है यहाँ पे देखिए। फिर टेंथ जो आपका फीचर है वो इंटीग्रेटेड ऑडिट मशीन। जो इंटीग्रेटेड ऑडिट मशीन का मतलब क्या है कि हमारे जो कैग हैं, controller and auditor general of India, ये ना ही सिर्फ सेंटर गवर्नमेंट के अकाउंट्स को ऑडिट करते हैं बट स्टेट्स के भी अकाउंट को ऑडिट करते हैं। और इनका जो अपॉइंटमेंट और रिमूवल है वो प्रेसिडेंट द्वारा किया जाता है बिना स्टेट्स के कंसल्ट के, है ना। स्टेट्स का अकाउंट चेक कर रहे हैं बट स्टेट का कोई रोल नहीं है इनके अपॉइंटमेंट में या रिमूवल में, ठीक है। तो ऑफिस जो है वो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी को रिस्ट्रिक्ट करता है स्टेट्स के, लेकिन अमेरिका के कंट्रोलर जनरल जो हैं उनका कोई रिस्पेक्ट नहीं होता स्टेट के अकाउंट में, ठीक है। तो ये एक तरह का आप देख सकते हैं फेडरल फीचर के साथ खिलवाड़ हुआ है। इलेवेंथ फीचर क्या है? Parliament's authority over state. तो पार्लियामेंट की अथॉरिटी है स्टेट लिस्ट में। तो देखिए, एक तो limited sphere of authority allocate हुआ है स्टेट्स को, ठीक है, फिर भी स्टेट के पास एक्सक्लूसिव कंट्रोल नहीं है उसका भी। पार्लियामेंट एम्पावर्ड है कि कोई भी सब्जेक्ट अगर स्टेट लिस्ट में है तो पार्लियामेंट एम्पावर्ड है इफ राज्यसभा अगर कोई रेजोल्यूशन पास कर देती है, नेशनल इंटरेस्ट में अगर कुछ काम करना है, राज्यसभा रेजोल्यूशन पास कर देती है, तो उसका मतलब ये है कि जो लेजिस्लेचर है, लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस जो है पार्लियामेंट का, उसको हम कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किए बिना स्टेट्स में एक्सटेंड कर सकते हैं। और ये तब भी एक्सटेंड हो सकता है जब किसी तरह का इमरजेंसी नहीं लगा हुआ है, ठीक है। यानी स्टेट लिस्ट में भी कभी ना कभी नेशनल इंटरेस्ट के नाम पे आप घुस सकते हैं, सौ की सीधी बात। उसके बाद ट्वेल्थ फीचर है गवर्नर का अपॉइंटमेंट। अब गवर्नर कौन होता है? हेड ऑफ द स्टेट होता है और ये अपॉइंट होता है प्रेसिडेंट द्वारा, ठीक है। ये तब तक ऑफिस होल्ड करता है जब तक प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट चलता रहता है, ठीक है। और ये सेंटर के एजेंट की तरह भी एक्ट करता है, क्योंकि आप देखोगे बहुत सारे केसेस हैं जिसमें गवर्नर के ऊपर एलिगेशंस लगे हैं कि ये तो सेंटर का एजेंट है, सारी बातें इधर से उधर पहुंच जाती है, ठीक है।
इसके थ्रू मतलब गवर्नर के पोजीशन के थ्रू सेंटर जो है ये अपना कंट्रोल स्टेट्स के ऊपर एक्सरसाइज करता है। लेकिन अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है, on the contrary provided for an elected head in the states, in this respect India adopted the Canadian system. तो यहाँ पे जो अमेरिका है यहाँ पे इलेक्टेड हेड होता है स्टेट्स के लिए, लेकिन इंडिया ने कैनेडियन सिस्टम को अपॉइंट अडॉप्ट किया, जिसमें कि जो हेड ऑफ द स्टेट है यानी कि गवर्नर जो है वो प्रेसिडेंट द्वारा अपॉइंट होता है। यहाँ पे भी सेंटर ने अपनी चाल मार ली है ना। थर्टींथ फीचर क्या है, integrated election machinery. Election commission जो है, इलेक्शन सिर्फ सेंट्रल लेजिस्लेचर का ही नहीं बट स्टेट लेजिस्लेचर का भी ऐसे वो इलेक्शंस कराता है। But this body is constituted by the president, ये प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट द्वारा कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है और स्टेट का इसमें कोई से नहीं होता है। The position is same with regard to removal of it member as well. तो अगर रिमूवल भी है तो भी स्टेट का इसमें कोई लेना देना नहीं है। लेकिन यूएस में एक सेपरेट मशीनरी है, अगर आपको स्टेट लेवल पे कराना है तो अलग है, फेडरल पे कराना है तो अलग है, ठीक है। That is one feature. उसके बाद fourteenth feature is veto over state bills. जो गवर्नर है, सपोज करो स्टेट ने कोई बिल पास किया है, ठीक है, अब गवर्नर क्या कर सकता है कि ये बिल को रिजर्व कर सकता है प्रेसिडेंट के ठप्पा के लिए, ठीक है, कि प्रेसिडेंट भाई अलाउ करेंगे, कंसिडर करेंगे तब ये आगे पास होगा। तो प्रेसिडेंट क्या कर सकता है इस केस में, अपना एसेंट विदहोल्ड कर सकता है, ठीक है। पहले इंस्टेंस में, पहले इंस्टेंस में एक बार जब बिल आया तो अपना एसेंट होल्ड कर लिया, but also in the second instance, मतलब कि स्टेट के केस में जो प्रेसिडेंट है एक बार से ज्यादा दूसरे इंस्टेंस में भी अपना एसेंट विदहोल्ड कर सकता है, ठीक है। Thus the president enjoys absolute veto, तो and not suspensive veto over state bills. तो स्टेट बिल्स में एब्सोल्यूट वीटो है प्रेसिडेंट के पास, लेकिन यूएस और ऑस्ट्रेलिया में ऐसा नहीं होता है। स्टेट्स ऑटोनोमस होते हैं अपने फील्ड्स में और ऐसे किसी रिजर्वेशन का कोई प्रोविजन नहीं है जैसा हमारे यहाँ गवर्नर जी कर देते हैं। गवर्नर जी प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए, प्रेसिडेंट का एसेंट मतलब क्या, एक तरह से सेंटर से ही पूछ रहे हो, ठीक है, तो इसके लिए विदहोल्ड कर देता है बिल को। तो बड़ी प्रॉब्लम होती है स्टेट्स को, काफ़ी सारे केसेस आप देख सकते हैं न्यूज़ में आए दिन आता रहता है, ठीक है। तो दैट्स ऑल। हम critical evolution evaluation federal system का नेक्स्ट क्लास में करेंगे। uh, किसी तरह का मैसेज करना चाह रहे हैं, समझ में कुछ नहीं आ रहा है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके GuruMantra247 पे वहाँ जाके हमको पर्सनली मैसेज कर सकते हैं आप। कोई भी बात हो, कोई भी चीज़ शेयर करनी हो, आप बता सकते हैं वहाँ पे। दैट्स ऑल। लेक्चर अच्छा लगा हो तो हिट द लाइक बटन और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें for regular updates. Thank you so much guys, keep preparing and bye bye now.